Hello everyone, welcome back to Vandana Ki Rasoi. आज हम बनाने जा रहे हैं coffee, वो भी एकदम मशीन जैसी झाग वाली coffee, वो भी घर पर बहुत ही आसान तरीके से। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो आइए देखते हैं कि मशीन जैसी झाग वाली coffee हम घर पर कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच coffee का। सिंपल नेस्कैफे क्लासिक coffee ही ली है मैंने, ये देखिए क्लासिक coffee ली है। और इसके साथ ही मैंने लिए हैं दो चम्मच चीनी के। तो इसकी रेशो रहेगी वन इज टू टू की, यानी कि एक चम्मच coffee का और दो चम्मच चीनी के। तो चलिए सबसे पहले इनको मिक्स कर लेते हैं। तो coffee को मिक्स करने के लिए मैंने यहाँ पर एक बोल लिया है। आप चाहे तो इसे कप में या फिर किसी कांच के बर्तन में भी इसको मिक्स कर सकते हैं। तो मैंने इसमें चीनी और coffee डाल दी है। इन दोनों को डालकर अब एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच पानी का। तो ये मैंने इसमें एक चम्मच पानी का डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें गर्म पानी डाला है क्योंकि गर्म पानी से coffee जो है वो बहुत जल्दी और बहुत अच्छी बीट होती है। तो ये मटेरियल जो है वो मेरे को थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, तो मैं इसमें दो बूंदे पानी की और डाल दूँगी। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाला है मैंने इसमें और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस coffee को हम तब तक बीट करेंगे जब तक कि ये जो ब्लैक कलर coffee का दिख रहा है ना हमें, ये एकदम वाइट ना हो जाए, तब तक इसे बीट करते रहेंगे। या फिर ये कहें कि जब तक चीनी जो हमने इसमें डाली है वो अच्छे से मिक्स ना हो जाए तब तक हम इसे बीट करेंगे। तो जो हम इसमें पानी ऐड करेंगे वो भी एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, वो भी हम थ्री बैचेस में धीरे धीरे करके डालेंगे। तो अभी टाइम आ गया है इसमें पानी डालने का। तो इसमें हाफ स्पून मैंने पानी ऐड कर दिया है। coffee बीट करते टाइम अगर आपको मिक्सचर थोड़ा हार्ड लगे तब भी आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन एकदम से बहुत ज़्यादा पानी ऐड ना करें। अगर बहुत ज़्यादा पानी ऐड करेंगे तो ये मिक्सचर जो है वो बहुत रनिंग हो जाएगा और बीट करने में मुश्किल होगी। तो इसीलिए पानी जो है हम वो धीरे धीरे डालेंगे। इसमें चम्मच से ही आप पानी डालें। तो ये देखिए ये पहले से कितनी फ्लफी हो गई है, लेकिन अभी हम इसे और फेंट लेंगे। आप इसे बीट करने के लिए मिक्सर जार या फिर coffee बीटर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास ये सब नहीं है तो कीजिए अपने हाथों का यूज़ और बना लीजिए मार्केट जैसी टेस्टी coffee घर पर। इसे थोड़ी एक्सरसाइज भी हो जाएगी। इस प्रोसेस को करने में पाँच से छः मिनट लगते हैं। तो टेस्टी और मार्केट जैसी coffee पीने के लिए थोड़ी तो मेहनत हमें करनी पड़ेगी। तो ये देखिए अगर चम्मच से उठा रही हूँ तो ये गिर रही है coffee, इट मीन्स अभी इसको थोड़ी देर हम और बीट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से बीट कर लिया है और अब मैं अगर चम्मच से उठा रही हूँ तो ये coffee नहीं गिर रही है। इट मीन्स coffee जो है वो हमारी एकदम तैयार है। तो मैंने आपको पहले दिखाया था जब हम स्पून से coffee को उठा रहे थे तो वो गिर रही थी, लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा है। इट मीन्स मिक्सचर जो है वो हमारा एकदम तैयार है। तो देखिए ये जो coffee हमने बीट की है तो इस मिक्सचर से हम चार कप coffee की आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए अब दूध गर्म कर लेते हैं। दूध को मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है और अब मैं इसमें विस्कर मार रही हूँ। इससे क्या है, दूध जो है वो थोड़ा हल्का हो जाएगा और इसमें झाग आ जाएगी। तो इसमें हम विस्कर को मारते रहेंगे और गैस को थोड़ा तेज कर लेंगे और इसको दूध को हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तो ये देखिए, दूध जो है वो हमारा अच्छे से बॉईल हो गया है और विस्कर को मैंने मारना अब छोड़ दिया है और गैस को बंद कर दिया। तो अब यहाँ पर ये coffee ले लेंगे और यहाँ पर इस कप में हम coffee को डाल देंगे। तो एक कप बना रहे हैं तो मैंने इसमें एक चम्मच coffee का डाल दिया है, ये देखिए। coffee डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे गरम गरम दूध। दूध को थोड़ा ऊपर करके ही डालें, इससे क्या है, इसमें बहुत अच्छी झाग आ जाएगी। तो ये देखिए, मैं इसमें गरम गरम दूध डाल रही हूँ। ये थोड़ा सा दूध मैंने और डाल दिया है और अब हम चम्मच से इसको मिक्स कर देंगे। एक बार अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो मेरे जैसे लोग जो चाय बिल्कुल भी नहीं पीते, सर्दियों में coffee तो उनके लिए वरदान है। एक कप गरम गरम coffee पीकर सारी थकान और सर्दी दूर हो जाती है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा coffee पाउडर। आप चाहें तो इसके ऊपर चॉकलेट पाउडर भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, हमारी गर्मा गर्म coffee जो है, कितनी झाग वाली coffee एकदम तैयार है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी बनती है। थोड़ी मेहनत तो ज़रूर लगती है, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में। तब तक stay safe, stay healthy and thanks for watching my video. Bye bye.